नमस्कार, वेलकम अगेंड, लास्ट वीडियो मा आपड़े सिंक्रोनस मोर्टर ने स्टार्टिंग करवा अमाटे नी अलग-अलग मेथड डिसकस कर यह दी, आधना वीडियो मा आपड़े सिंक्रोनस मोर्टर मा उत्बंथेविदु बेकी मेव, अने सिंक्रोनस मोर्टर नो अलग अलग लोड कंडिशन उपर नो फेक्टर डायग्राम जे छे एन्हें आपड़े स्टड़ी करवा चाही दिया जे तो स्टार्ट करिया आपड़े सिंक्रोनस मोटर मां उत्पन थहेला बेक E-MF तो बेक E-MF ने आपड़े डिटेल मां स्टड़ी करता पेला इन्हा नाम थी थोड़ा परीचित थे ये के बेक E-MF येमा बेक नो मतलब थाई छे रिवर्स रिवर्स अटलेके ओपोस करवा ये लोके एवु E-MF के जे E-MF सप्लाइ वोल्टेज नो ओपोस करे आवा E-MF आपड़े बेक E-MF तरीके ओड़क्ष हवे आप बेक E-MF सिंक्रोनस मोटर मां केवी रिते जनरेट थाई छे ए समझवा मांटे आपड़े डिटेल मां डिस्कसन करिया हवे जा बेक E-MF जे छे ए आर्मेचर वाइंडिंग मां प्रोडियूस थाई छे केवी रिते तक वे सिंक्रोनस मोटर ना स्टेटर वाइंडिंग मां 3-phase सप्लाई आपवाती रोटेटिंग मेगनेटिक फिल्ड प्रोडियूस थाई छे जो आपड़े जाणिये छे त्यार बाद स्टेप बाई स्टेप प्रोसीजर आपड़े बदा जाणिये छे अन्ने एंड मां रोटर अन् मेगनेटिक पोल वच्छे, मेगनेटिक लोकिंग थाई छे, अन्य रोटर जे छे, ए सिंक्रोनस स्पीडे, रोटेट थाती होई छे, अब मातर रोटर जो मिक्यानिकली रोटेट थाती नथी, साथे साथे तेमा उत्पन थायलू कोंस्टन्ट डिसी फ्लोक्स, अथवा तो फिल्ड वैंडिंग नू फ्लोक्स, आपन सिंक्रोनस स्पीडे रोटेटिंग थाई छे, तो एमनी स्पीड पन केटली है से, जेटली सिंक्रोनस मोटर ना स्टेटर मा रोटेटिंग मेगनेटिक फिल्ड नी स्पीड असे, एटलीज स्पीड है, फिल्ड वैंडिंग मा उत्पन थायला फिल्ड नी स्पीड है, अगे आ रोटेटिंग फिल्ड लेके फिल्ड वैंडिंग नू रोटेटिंग फिल्ड ये आर्मे कवा मा आवे छे, फर एक वार रिपीट करिए, फिल्ड वैंडिंग मा उत्पन थहेला rotating magnetic field ना, स्टेटर मा रहेला armature winding ना conductor नी मद्धित्थी कट थाई छे, और armature winding ना conductor मा EMF प्रोड्यूस थाई छे, आ EMF ने बेक EMF केवा मा आवे छे, और आ बेक EMF जे छे, ए सप्लाइ वोल्टेज नो ओपोजिट डिरेक्शन मा आउसे, एटला माटे ने वर्ड यूज कर लो छे आपड़े बेक EMF, और आ बेक EMF ने EB थी दर्शाव मा उसे, अवे त्यार थ्री फेज केलकुलेशन नी बात आउसे, तो बेक EMF पर फेज, एवी रित्या आपणे इने डिनोट कर सूँ, तो EBPH जे छे, एमनी डिरेक्शन, ए हम्मे सा, सप्लाइ वोल्टेज ना ओपोजिट डिरेक्शन मा आसे, तो EBPH आने सप्लाइ वोल्टेज, आ बन्ने वचे नो जो सबंद, बताव तू equation डिराई करवानू थ सप्लाइ वोल्टेज ने आपड़े VPH आतो वोल्टेज पर फेज थी आपड़े वोल्खिशू, और EBPH ने आपड़े BQEMF पर फेज थी वोल्खिशू, तो पिक्चर यह हूँ थाए कि सप्लाइ वोल्टेज चे छे, इस स्टेटर मा एज इन्पूट तरी क्या पवागा छे स्टेटर मा सप्लाइ वोल्टेज आपवा थी, स्टेटर वाइंडिंग ना रेजिस्टन्स नी अंदर यहमनो वोल्टेज ड्रोप थासे, स्टेटर वाइंडिंग ना रेयक्टन्स नी अंदर यहमनो वोल्टेज ड्रोप थासे, त्यार बाद बाकी नुझे EMF जे चे, इब લखી શકાય અવે એમાં આય એજે છે એઆરમે ચર્ણો કરંટ છે E F is equal to supply voltage minus voltage drop in armature yV E B P H is equal to B P H minus I A into Zs I A into Zs જે છે એઆપણી મોટરનો voltage drop છે तो आ 2 EMF जे छे ए मोटर माँ आवी रिते आपड़े समझी सब्यें हवे आपड़े आगल वाद करिए तो आपड़े सिंक्रोनस मोटर नो वेक्टर डायाग्राम तो के सिंक्रोनस मोटर नो वेक्टर डायाग्राम समझवा आपड़े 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 आप नो लोड मतलब के कोई प्रकार नो लोड आपेलो नथी त्यारे सिंकौनस मोटर नो वेक्टर डायग्राम केवी रिते प्रिपेर थासे अने कई इनफोर्मेशन आपने अवेलेबल थासे अवे ए समयत्या पेला अमुग गाइडलाइन जे छे ए आपने फोलो करशू कोई प्रण वेक्टर डायग्राम नी अंदर के आपने हम्मेशा सप्लाई वोल्टेज ने एज ये रेफ्रेंस तरीके रेफ्रेंस वेक्टर तरीके कंसीडर करशू मतलबके एक सक्सिस उपर आपने वी पी एज ने ड्रोइंग करी अने आमना रेफ्रेंस मा राखी ने बिजा बजा वेक्टर जे चे एन आपने ड्रोइंग करशू तो आगल वधिये तो वी पी एज जे छे एने एक सक्सिस मा ओरीजिन उपर थी ड्रोइंग करवा मा आव से त्यार बद आपने पासे एक्वेशन छे बेक एमेप नू तो क्या बेक एमेप इस एक्वेल टू सप्लाई वोल्टेज माइनस आइए इन्टु जेड़ेस हवे आ आई एक्वेशन उपर थी आपने आई एने एक्वेशन ओब्जेक्ट बनावियो तो आई ए इस इक्वेल टू इबी पी एच माइनस वी पी एच डिवाइड़ेड़ बाई जेड़ेस आउ एक्वेशन बन से हो अवे प्रस्णा यह हो थाई के बेक एमेप अने सप्लाई व आई एक्वेशन माँ आपने जोई है तो इबी पी एच माइनस वी पी एच आब बन्ने नी कीमत सर्खी होई तो इस पर मैथेमेटिक आई एनी कीमत 0 थाई आउ क्यारे थाई छे के जहरे मोटर तमारी नो लोड उपर होई त्यारे आउ आई एक्वेशन लेके आर्मेचर करंट नी कीमत 0 थाई अन्ने मोटर तमारी कंटिनियोसली नो लोड उपर चालू छे तो आउँ प्रेक्टिकली पोसीबल नती जहरे मोटर चालू छे अने करं जीरो कियम ना आवे? तो यहनो आंशर यह आवे, कि जैरे नो लोड उपर कंडीशन होई, कि लोड कंडीशन होई? मोटर ना पोतान ना लोशिस ने ओर कम करवा माटे, मिनिमम करण्ड तो यहां, नो लोड कंडीशन मा पौन फ्लो थत होई? तो practically आई नी कीमत 0 थती नथी theoretical अपड़ेम ने आई नी कीमत 0 प्रूव करे ली छे तो एनो मटलब एव थाए सिंक्रोनस मोटर माँ नोलोड कंडिशन माँ करंट नी कीमत 0 नो होवानू कारण सिंक्रोनस मोटर ना इंटर्नल लोसिस ने ओवर्कम करवा माटे करण्ट नी कीमत 0 थरती ना थी तो ये mathematically केम थाई छे तो ये mathematically एटला माटे 0 थाई छे करणके आपने बेकीये में पने सप्लाई वोल्टेदने इक्वली छे एउँ धारी ने चाले लो तुम तो हवे एना उपर थी आनू करेक्टिव एक्षन एउँ थाई के EBPH अने VPH ये बने सर्खा न थी सर्खा न थी तोसुन डिफरंस चे तो आपने हंटिंग माँ एक फिनोमेना जोय थी के रोटर अने स्टेटर एक बने ना मेगनेटिक फिल्ड वच्चे एक एंगल जनरेट थाई छे तो आँ एंगल ने आपने नाम आपे लोट एंगल तो आँ लोट एंगल जेटलो पण हसे एटला एंगल है तमारू बेक EMF जे छे एह supply voltage थी 580 मलबके ओच ओच हूँँँँँँछे इंसोट हंटिंग तमें क्यो पथवा तो लोट एंगल क्यो आप बनने माँथी कोई एक रिजन ना करने बेक EMF जे छे एज ए supply voltage थी हमेशा 580 से एटला माटे आई नी कीमत mathematically 0 थाई शके पर practically ये लोशिस ना कारने आ कीमद 0 थती नती तो बेक EMF अने VPH ये बने इक्वल एन ओपोजिट डिरेक्शन मा आउसे अने आई एनी कीमद मेथेमेटिकली 0 प्रूव थाई जे तो वेक्टर डायग्राम मा इबी पी एच नो वेक्टर इबी पी एच थी 180 डिग्री ए इक्वल लेंथ नो ड्रोइंग करवा मा आउसे जे आपड़े आक्रूतिमा बत्यावेलो जे तो आवाच चे सिंक्रोनस मोटर नो नो लोड उपर नो वेक्टर डायग्राम हवे आपड़े आगल वाज करसू ए सिंक्रोनस मोटर ना ओन लोड उपर ना वेक्टर डायग्राम नी हवे लोड तमें अपड़े करसू तो लोड नी केरेक्टरिस्टिक त्रण प्रकानी वह शक्या ए जर तमारो लोड लेगिंग पावर फेक्टर होई अथ्वा लीडिंग पावर फेक्टर होई अथ्वा युणिटी पावर फेक्टर मा वह शक्या तो आ त्रणे त्रण लोड कंडिशन मा वोल्टेज अने करंट वच्चे ना एंगल मा वेरियेशन आवसे अने करंट अने वोल्टेज वच्चे ना एंगल मा वेरियेशन आवे अटले त्रणे त्रण कंडिशन मा वेक्टर डायग्राम जे छे एमा वेरियेशन जोवा मल से तो त्रणे ने आपड़े इंडिवीजियली डिसकस करवा जरुरी बने तो सव पर्थम पेला वाज करिए सिंक्रोनस मोर्टर नो वेक्टर डायग्राम औन लेगिंग पावर फेक्टर मतलब के जारे एपलाइड करेलो लोड ए लेगिंग पावर फेक्टर उपर काम करतो होई त्यारे सिंक्रोनस मोट्टर नो वेक्टर डायग्राम के वी रिते ड्रोइंग करी शकाए आ करता पेला थोडा नोटेशन हो जेचे एना आपड़ा स्टडी करी लेए कि जे आपड़े आगलना त्रन्य त्रन्य लोड कंडिशन मा कोम होन असे सौप्रतम पेला वाद करिए इंटर्नल एंगल तो इंटर्नल एंगल जे छे एन्ने ठीटा नी मद्यत्ति दर्षाव माज शें अन आ ठीटा ने ओप्टेन करवा माटे तमारी पासे सिंक्रोनस मोटर नो सिंक्रोनस रियक्टन्स अने आर्म्यचर नो रेजिस्टन्स नी कीमत होई जोरुरी छे तो एंटर्णल एंगल ठीटा अपने डिराइउ करी सोबिये तो आर्मैचर करन्ट अने लेगिंग अगल मेल अने टर्मिनल वोल्टिज आपने वचे शेल अंगल सो आत्र ना पवर्फेक्टर ना किम्मच ना आधारे डिराई करवानो रेसे हवे वाज करी आपड़ेनु step by step drawing जेथी करीने आपड़े दर्येक एंगल दर्येक वेक्टर अन्ने दर्येक रिजल्टन्ट वेक्टर ने आपड़े समझी चक्ये तो सवप्रथम जे आपड़े पेला नक्के करूँ छे विडिते त्यार बाद आपड़े डिराई करेला पावर फेक्टर ना एंगल उपर थी के जेने आपड़े फाई निमद्द थी ओड़क्सु तो जेटला पन एंगल ले तमारो लोड जेचे ए लेगिंग करतो होसे ए लेगिंग एंगल फाई थी आर्मेचर करणट आई एन वेक्टर करवा माउसे त्यार बाद लोड एंगल डिल्टा डिराई करवा माउसे आ लोड एंगल डिल्टा जेचे ए ए ebph औने vph मणलब के बेक e.mf औने सप्लाई वोल्टेज वच्चे नो एंगल छे आंगल डिरेव कराई अबजा बाद एंगल नी मद्द थी आपड़े ebph नो वेक्टर नूँ ड्रोईंग करी सक्षों तो अत्यारे आपणी पासे टोटल त्राउंट प्रकार ना वेक्टर नूँ ड्रोईंग थेगी एक जे छे शप्प्लाई वोल्टेज बीपीएच जे रेफ्रेंस वेक्टर छे एम्ना रेफ्रेंस मालाई अने पावर फेक्टर ना एंगल थी आरमियाचर करन्ट आई नूँ गर्व करकार अने लोड एंगल और डिल्टा नूँ उप्योग करीने बीफा अलेकं ऑब्येमफ नूँ नू गर्व करता चुँँ तो थर्नय त्रण न Vector मा O A Vector जे छे, ए शप्लाइ Voltage नो Vector छे, O AB Vector जे छे, ए बेक EMF नो Vector छे, ને back EMF अन्日 supply voltage ना बन्ने वेक्टर नो उप्योग करी ने resultant EMF resultant voltage ER ने derive करवा माईश है आ derive करवा माемाँटे law of parallelogram नो उप्योग करवा माईश है जयनी मत ञती तमने resultant vector ER के जयनी केमस तम्यमे मेण युशक्ञ એ આ રેટલે કે આ કુરુતિમાં આ પડે ને ઓ બી વેક્ટર થી ડ્રોઇંગ કરેલો જે અને રેજલ્ટંટ વેક્ટર ઓ બી અને આર્મેચર કર્રંટ આઈ એ આ બંને વજ્ચેનો એંગલ જેછે એને આપણે ઇને ઇન બને છે જે ટ્રાએંગલ છે ઓ એબી જેમાં ઓ એજે છે એ રેફ્રંસ વેક્ટર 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 એર છે અને એ એબી જેએ જેએ છે એબેક એમેફ નો વેક્ટર છે આ ત્રણ વેક્ટર ની મધ્ય થી ટ્રએંગલ ઓ એબી જનેરેટ થાઈ એબી સ્ટર માઈક્ટર નો આપેક્ટર નો આપ્ટર નો વેલ્ય ફાઈટ કરી સક્ટર હેક્ટર નો આપ્ટર નો આપ્ટર તो આમને ઉપર્થે આપ્ટર અપ્ટર ફકેક્ટર નો એકેકેવ્ સ્લથું અ્ટર રોટ VPH સ્ટર સ્ર સકેર મઈનો સેક e b मा apply करिये तो e b ph is equal to sin e b ph is equal to side a b तो side a b नो opposite angle थाई शे theta minus 5 तो e b ph divided by sin theta minus 5 is equal to e r divided by sin delta आ equation दिराइ करवा माटे आपडे sin trigonometry ना equation नो knowledge होँ जरूरी शे समझ आई टुक मा समझवानी ट्राइ करिये तो e b ph e b ph अटले आपणी triangle माया side थाई शे a b और a b side नो opposite angle थाई शे theta minus 5 तो आ बनने उपर थी equation एवू बनने के e b ph divided by sin theta minus 5 और e r अटले के side ob और side ob नो opposite angle थाई शे delta तो e r divided by sin delta आ बनने equal ही थाशे इमना उपर थी आपड़े resultant vector e r नो आपड़े object बनाव equation नो तो e r is equal to sin delta into sin sorry e b ph divided by sin theta minus 5 आई equation नो उप्योग करीना आपड़े resultant vector नो फाइंड करी सक्किये तो vector diagram ना मद्य थे आपड़े 2 e mft कीमद तो था resultant voltage नी वेक्त नी कीमद पन आपड़े मेरी सक्किये आपड़े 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 लेगिंग पावर फेक्टर माँ synchronous motor नो परफोर्मस तो त्यार बाद बाद करिये तो के बई जारे synchronous motor उपर leading load वाड़ो leading power factor वाड़ो load apply करवा माँ आवे त्यारे यसों situation थाशे तो वेक्टर ड्रोइंग मां कोई पन प्रकार्णा sequence मां फेरफार करवानी नती मातर अवे डिफरेंस नू थाशे के प्रिवियस कंडिशन मा लेगिंग पावर फेक्टर हतो मतलब के तमारो आर्मेचर नो करंट जे हतो ए शप्लाइ वोल्टेज थी लेग बिहाइंड हतो ज सव प्रतम इंटर्नाल एंगल ठीटा फैंड करवान ओरे से त्यार बात पावर फेंटर एंगल फैंड करवान होरे से अन्य स्टेप नंबर वन जे रिपीट करवानु छे कि सव प्रतम अपड़े सप्लाइ वोल्टेज वी पेच ने वेजे वेक्टर तरिके एक सकसे सूपर origin थी scale according to drawing कर सू त्यार बाद armature no current जे छे के हवे जे पहला lagging मा आ तो हवे leading मा आउसे तो ये 5 जेटला angle ये leading मा आउसे त्यार बाद back emf नू drawing करवा मा आउसे जेने angle delta थी मज़द थी अने according to scale drawing करवा मा आउसे त्यार बाद low parallelogram नी मज़द थी आपने resultant vector लेके er resultant emf येननों वेक्टर डिराई करवा मा आउसे सेम procedure है ये अपने आपने follow कर सू के back emf ने find करवा मा आटे आपने triangle o a b ने consider कर सू equation सेम अज रहे से बढ़न तो ये आवे कीमत मा थोड़ो गणो फेर फार आउसे तोके ebph square is equal to vph square plus er square minus 2 vph into er into cos theta plus 5 अजया ध्यान देवु जरूर है previous condition मा angle अतो जे ecos theta minus 5 अतो जे angle अहां आवे change थे ने theta plus 5 थाई आटलो difference छे मात्र लेगिंग पावर फेक्टर अने लीडिंग पावर फेक्टर ना equation नो बाके बुदू as it is देशे तो आवे देते आपड़े ebph नू equation जेचे ये derive करी सक्षों त्यार बाद resultant vector find करवा माटे same procedure फोली कोर सो ebph divided by sin theta plus 5 अगें ध्यान दोर वाजे हुआँछे लास्ट प्रेवियस condition मा एंगल बनते हो तो यह theta minus 5 होतो जह यहां एंगल चेंज चेंज थे यह theta plus 5 थाईजे is equal to er divided by sin delta आपना उपर थे आपने resultant vector er ने equation नों object बना विये तो er is equal to sin delta into sin ebph divided by sin theta plus 5 तो आप बने equation नों उप्योग करिये ने आपने बेक किये में होने resultant vector नो magnitude calculate करी सक्ये त्यार बाद वाज करिये हुए कि जहरे तमारो load नो पावर फेक्टर यूनीटी चे यूनीटी पावर फेक्टर नों मतलब voltage अने current अंगल जे छे यह 0 तो यहां आपड़े उप्जोव करी सक्ये छे के reference vector vph अने armature current i a आ बने वच्चे नों एंगल 0 छे मरल अपके यहमनी उपर ड्रोइंग करेलू छे इभी vph अने i a त्यार बाद load एंगल delta नों उप्योग करी ने बेक emf नो वेक्टर ड्रोइंग करवा मा अटे low of parallelogram नों उप्योग करी अने resultant vector e r नो ड्रोइंग करवा माँ से त्यार बाद triangle o a b नो उप्योग करी ने बेक emf ebph नो equation नो derivation आप यहलू छे जे आपड़े previous condition मा apply करेलू हतु हवे यह एंगल मा अगें पासो change आउसे जहरे power factor lagging हतो त्यारे बनने वच्चे नों एं theta minus 5 हतो leading power factor मा angle theta plus 5 थियो औन हवे unity power factor मा 5 नी कीमद 0 होई जे यह लेकें angle मात्र theta आ रहे से तो ebph नो equation ebph is equal to under root vph square plus ebph square sorry e r square minus 2vph e r into cos theta नी मद देथी ebph नी कीमद आपड़े मेल यह शती है त्यार बाद बाद करिये resultant vector find करवा माटे तो अगें triangle a o b मा sin equation apply कर विये तो ebph divided by sin theta is equal to e r divided by sin delta मा e r ने equation नो object बना विये तो e r is equal to sin delta into ebph divided by sin theta न उप्योग करिये आपड़े resultant vector e r नी कीमद आपड़े मेल यह शती है तो आ आथी bkmf अने अलग-अलग load condition उपर synchronous motor नो vector diagram हवे आपड़े आगल ना वीडियो मा synchronous motor ना power stress diagram वीशे study कर सूँ में आपड़े हूं आप झाल है